C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय एक। Poornank. पृष्ठ सोलह। एक दशमलव पाँच। Poornankon ke Gunan ke Gun. एक दशमलव पाँच दशमलव एक। गुणन के अंतर्गत संवृत। एक। निम्नलिखित सारणी को देखिए और इसे पूरा कीजिए। कथन, निष्कर्ष। माइनस बीस गुणा माइनस पाँच बराबर सौ। गुणनफल एक Poornank है। माइनस पंद्रह गुणा सत्रह बराबर माइनस दो सौ पचपन। गुणनफल एक Poornank है। माइनस तीस गुणा बारह बराबर डैश डैश। माइनस पंद्रह गुणा माइनस तेईस बराबर डैश डैश। माइनस चौदह गुणा माइनस तेरह बराबर डैश डैश। बारह गुणा माइनस तीस बराबर डैश डैश। आप क्या देखते हैं? क्या आप एक ऐसा Poornank युग्म ज्ञात कर सकते हैं जिसका गुणनफल एक Poornank नहीं है? नहीं। इससे हमें यह ज्ञात होता है कि दो पूर्णांकों का गुणनफल पुनः एक Poornank ही होता है। अतः हम कह सकते हैं कि Poornank गुणन के अंतर्गत संवृत होते हैं। व्यापक रूप में सभी पूर्णांकों a तथा b के लिए a गुणा b एक Poornank होता है। पांच और Poornank युग्मों के गुणनफल ज्ञात कीजिए और उपर्युक्त कथन को सत्यापित कीजिए। एक दशमलव पाँच दशमलव दो गुणन की क्रम विनिमेयता। हम जानते हैं कि पूर्ण संख्याओं के लिए गुणन क्रम विनिमेय होता है। क्या हम कह सकते हैं कि पूर्णांकों के लिए भी गुणन क्रम विनिमेय है? निम्नलिखित सारणी को देखिए और इसे पूरा कीजिए। कथन एक, कथन दो, निष्कर्ष। तीन गुणा माइनस चार बराबर माइनस बारह, माइनस चार गुणा तीन बराबर माइनस बारह, तीन गुणा माइनस चार बराबर माइनस चार गुणा तीन।
माइनस तीस गुणा बारह बराबर डैश, बारह गुणा माइनस तीस बराबर डैश डैश, माइनस पंद्रह गुणा माइनस दस बराबर एक सौ पचास, माइनस दस गुणा माइनस पंद्रह बराबर एक सौ पचास डैश, माइनस पैंतीस गुणा माइनस बारह बराबर डैश, माइनस बारह गुणा माइनस पैंतीस बराबर डैश डैश, माइनस सत्रह गुणा शून्य बराबर डैश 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 बराबर डैश, माइनस एक गुणा माइनस पंद्रह बराबर डैश डैश। पृष्ठ सत्रह। आप क्या देखते हैं? उपर्युक्त उदाहरण संकेत करते हैं कि पूर्णांकों के लिए गुणन क्रम विनिमेय है। इस प्रकार के पांच और उदाहरण लिखिए एवं सत्यापन कीजिए। व्यापक रूप में किन्हीं दो पूर्णांकों ए तथा बी के लिए ए गुणा बी बराबर बी गुणा ए। एक दशमलव पाँच दशमलव तीन शून्य से गुणन। हम जानते हैं कि जब किसी पूर्ण Sankhya को शून्य से गुणा किया जाता है तो गुणनफल के रूप में शून्य प्राप्त होता है। ऋणात्मक पूर्णांकों एवं शून्य के निम्नलिखित गुणनफलों को देखिए। पहले किए गए पैटर्नों के आधार पर हम इन्हें प्राप्त करते हैं। माइनस तीन गुणा शून्य बराबर शून्य, शून्य गुणा माइनस चार बराबर शून्य, माइनस पाँच गुणा शून्य बराबर डैश, शून्य गुणा माइनस छः बराबर डैश। यह सारणी दर्शाती है कि एक ऋणात्मक Poornank और शून्य का गुणनफल शून्य होता है। व्यापक रूप में किसी भी Poornank a के लिए a गुणा शून्य बराबर शून्य गुणा a बराबर शून्य। एक दशमलव पाँच दशमलव चार गुणनात्मक तत्समक। हम जानते हैं कि पूर्ण संख्याओं के लिए एक गुणनात्मक तत्समक यानी मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है। जांच कीजिए कि एक पूर्णांकों के लिए भी गुणनात्मक तत्समक है। एक के साथ पूर्णांकों के निम्नलिखित गुणनफलों को देखिए। माइनस तीन गुणा एक बराबर माइनस तीन, एक गुणा पाँच बराबर पाँच, माइनस चार गुणा एक बराबर डैश, एक गुणा आठ बराबर डैश, एक गुणा माइनस पाँच बराबर डैश, तीन गुणा एक बराबर डैश, एक गुणा माइनस छः बराबर डैश, सात गुणा एक बराबर डैश।
यह दर्शाता है कि एक पूर्णांकों के लिए भी गुणनात्मक तत्समक है। व्यापक रूप में किसी भी Poornank a के लिए हम पाते हैं कि a गुणा एक बराबर एक गुणा a बराबर a। यदि किसी भी Poornank को माइनस एक से गुणा किया जाए तो क्या होता है? निम्नलिखित को पूरा कीजिए। माइनस तीन गुणा माइनस एक बराबर तीन, तीन गुणा माइनस एक बराबर माइनस तीन, माइनस छः गुणा माइनस एक बराबर डैश, माइनस एक गुणा तेरह बराबर डैश, माइनस एक गुणा माइनस पच्चीस बराबर डैश, अठारह गुणा माइनस एक बराबर डैश। आप क्या देखते हैं? क्या हम कह सकते हैं कि माइनस एक पूर्णांकों के लिए गुणनात्मक तत्समक है? नहीं। पूर्णांकों के लिए शून्य योज्य तत्समक है, जबकि एक गुणनात्मक तत्समक है। जब किसी Poornank a को माइनस एक से गुणा किया जाता है तो हमें उस Poornank का योज्य प्रतिलोम प्राप्त होता है, अर्थात a गुणा माइनस एक बराबर माइनस एक गुणा a बराबर माइनस ए होता है। पृष्ठ अठारह है। एक दशमलव पाँच दशमलव पाँच गुणन साहचर्य गुण। माइनस तीन, माइनस दो और पाँच को लीजिए। कोष्ठकों में माइनस तीन गुणा माइनस दो गुणा पाँच और माइनस तीन गुणा कोष्ठकों में माइनस दो गुणा पाँच पर विचार कीजिए। प्रथम स्थिति में माइनस तीन एवं माइनस दो को मिलाकर एक समूह बनाया गया है और दूसरी स्थिति में माइनस दो एवं पाँच को मिलाकर एक समूह बनाया गया है। हम पाते हैं कि कोष्ठकों में माइनस तीन गुणा माइनस दो गुणा पाँच बराबर छः गुणा पाँच बराबर तीस और माइनस तीन गुणा कोष्ठकों में माइनस दो गुणा पाँच बराबर माइनस तीन गुणा माइनस दस बराबर तीस। इस प्रकार दोनों ही स्थितियों में हम एक ही उत्तर प्राप्त करते हैं। अतः कोष्ठकों में माइनस तीन गुणा माइनस दो गुणा पाँच बराबर माइनस तीन गुणा कोष्ठकों में माइनस दो गुणा पाँच।
निम्नलिखित पर विचार कीजिए और गुणनफलों को पूरा कीजिए। कोष्ठकों में सात गुणा माइनस छः गुणा चार बराबर डैश गुणा चार बराबर डैश। सात गुणा कोष्ठकों में माइनस छः गुणा चार बराबर सात गुणा डैश बराबर डैश। क्या कोष्ठकों में सात गुणा माइनस छः गुणा चार बराबर सात गुणा कोष्ठकों में माइनस छः गुणा चार है? क्या पूर्णांकों के विभिन्न प्रकार के समूहों से गुणनफल प्रभावित होता है? व्यापक रूप से किन्हीं तीन पूर्णांकों ए, बी तथा सी के लिए कोष्ठकों में ए गुणा बी गुणा सी बराबर ए गुणा कोष्ठकों में बी गुणा सी। ए, बी और सी में से प्रत्येक के लिए पाँच मान लीजिए और इस गुण का सत्यापन कीजिए। अतः पूर्ण संख्याओं की तरह तीन पूर्णांकों का गुणनफल उनके समूह बनाने पर निर्भर नहीं करता है और यह पूर्णांकों के लिए गुणन का साहचर्य गुण कहलाता है। एक दशमलव पाँच दशमलव छह वितरण गुण। हम जानते हैं कि सोलह गुणा कोष्ठकों में दस जमा दो बराबर कोष्ठकों में सोलह गुणा दस जमा कोष्ठकों में सोलह गुणा दो। योग पर गुणन का वितरण नियम। आइए जाँच करते हैं क्या यह पूर्णांकों के लिए भी सत्य है। निम्नलिखित को देखिए। ए माइनस दो गुणा कोष्ठकों में तीन जमा पाँच बराबर माइनस दो गुणा आठ बराबर माइनस सोलह और कोष्ठकों में माइनस दो गुणा तीन जमा कोष्ठकों में माइनस दो गुणा पाँच बराबर माइनस छः जमा माइनस दस बराबर माइनस सोलह। अतः माइनस दो गुणा कोष्ठकों में तीन जमा पाँच बराबर कोष्ठकों में माइनस दो गुणा तीन जमा कोष्ठकों में माइनस दो गुणा पाँच। बी माइनस चार गुणा कोष्ठकों में माइनस दो जमा सात बराबर माइनस चार गुणा पाँच बराबर माइनस बीस और कोष्ठकों में माइनस चार गुणा माइनस दो जमा कोष्ठकों में माइनस चार गुणा सात बराबर आठ जमा माइनस अट्ठाईस बराबर माइनस बीस। अतः माइनस चार गुणा कोष्ठकों में माइनस दो जमा सात बराबर कोष्ठकों में माइनस चार गुणा माइनस दो जमा माइनस चार गुणा सात।
सी माइनस आठ गुणा कोष्ठकों में माइनस दो जमा माइनस एक बराबर माइनस आठ गुणा माइनस तीन बराबर चौबीस और कोष्ठकों में माइनस आठ गुणा माइनस दो जमा कोष्ठकों में माइनस आठ गुणा माइनस एक बराबर सोलह जमा आठ बराबर चौबीस। इसलिए माइनस आठ गुणा कोष्ठकों में माइनस दो जमा माइनस एक बराबर कोष्ठकों में माइनस आठ गुणा माइनस दो जमा कोष्ठकों में माइनस आठ गुणा माइनस एक। क्या हम कह सकते हैं कि पूर्णांकों के लिए भी योग पर गुणन का वितरण नियम सत्य है? हाँ। पृष्ठ 19। व्यापक रूप में किन्हीं तीन पूर्णांकों ए, बी और सी के लिए ए गुणा कोष्ठकों में बी जमा सी बराबर ए गुणा बी जमा ए गुणा सी। ए, बी और सी में से प्रत्येक के लिए कम से कम पाँच विभिन्न मान लीजिए और उपर्युक्त वितरण गुण को सत्यापित कीजिए। प्रयास कीजिए। एक, क्या दस गुणा कोष्ठकों में छह जमा माइनस दो बराबर दस गुणा छह जमा दस गुणा माइनस दो है? दो, क्या माइनस पंद्रह गुणा कोष्ठकों में माइनस सात जमा माइनस एक बराबर माइनस पंद्रह गुणा माइनस सात जमा माइनस पंद्रह गुणा माइनस एक है? अब निम्नलिखित पर विचार कीजिए। क्या हम कह सकते हैं कि चार गुणा कोष्ठकों में तीन घटा आठ बराबर चार गुणा तीन घटा चार गुणा आठ है? आइए इसकी जांच करें। चार गुणा कोष्ठकों में तीन घटा आठ बराबर चार गुणा माइनस पाँच बराबर माइनस बीस। चार गुणा तीन घटा चार गुणा आठ बराबर बारह घटा बत्तीस बराबर माइनस बीस। इसलिए चार गुणा कोष्ठकों में तीन घटा आठ बराबर चार गुणा तीन घटा चार गुणा आठ है। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। माइनस पाँच गुणा कोष्ठकों में माइनस चार घटा माइनस छः बराबर माइनस पाँच गुणा दो बराबर माइनस दस। कोष्ठकों में माइनस पाँच गुणा माइनस चार घटा कोष्ठकों में माइनस पाँच गुणा माइनस छः बराबर बीस घटा तीस बराबर माइनस दस। अतः माइनस पाँच गुणा कोष्ठकों में माइनस चार घटा माइनस छः बराबर कोष्ठकों में माइनस पाँच गुणा माइनस चार घटा कोष्ठकों में माइनस पाँच गुणा माइनस छः।
माइनस नौ गुणा कोष्ठकों में दस घटा माइनस तीन और कोष्ठकों में माइनस नौ गुणा दस घटा कोष्ठकों में माइनस नौ गुणा माइनस तीन के लिए इस कथन की जाँच कीजिए। आप पाएँगे कि ये भी समान हैं। व्यापक रूप में किन्हीं भी तीन पूर्णांकों a, b और c के लिए a गुणा कोष्ठकों में b घटा c बराबर a गुणा b घटा a गुणा c। A, b और c में से प्रत्येक के लिए कम से कम पाँच मान लीजिए और इस गुण को सत्यापित कीजिए। प्रयास कीजिए। एक, क्या दस गुणा कोष्ठकों में छह घटा माइनस दो बराबर दस गुणा छह घटा दस गुणा माइनस दो है? दो, क्या माइनस पंद्रह गुणा कोष्ठकों में माइनस सात घटा माइनस एक बराबर माइनस पंद्रह गुणा माइनस सात घटा माइनस पंद्रह गुणा माइनस एक है? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.